मुंबई की भीड भरी ट्रेन में सीट के लिए मारा मारी होती है लेकिन सच यह है कि अगर आप रोज ट्रेन में खड़े होकर सफर करते हैं तो आपका वजन कम होगा एक नई रिसर्च के अनुसार रोजाना खड़े होकर आप अपने सरीर की कैलरी कम कर सकते हैं विश्व स्वास्त संगठन के रिपोर्ट के अनुसार रोजाना दो घंटे खड़े होकर भी आप कम से कम पच्चास कैलरी कम कर सकते हैं वील सीसी की फाउंडर प्रमुक वंदना लूथरा ने मुंबई में स्टेंड अप अभियान का एलान करते हुए कहा कि 26 नौंबर को मोटापा निरोधक दिवस पर देश भर में खड़े होकर काम करने का अभियान सुरू होगा इसके लिए जन जागरट और पैदल मार्ट जैसे कारिकरम भी होगे उन्होंने कहा कि आज के दौर में कही लोगों को जिम जाने और वियायाम करने का मौका नहीं मिलता ऐसे में अगर लोग रोज थोड़ी देर खड़े रहें तो भी उनका वज़न कम होगा नमस्कार पहले में लिए बहुत गर्व की बात है कि मैं आज मंबई में हूँ यह हमारे लिए VLCC के लिए खासतोर पर एक बहुत ही इंपोर्टन मंध है और आज हमारा जो अंटी ओबिस्टी डे है जो हमारा 26th of November actually हमारा अंटी ओबिस्टी डे है मैं चाहती हूँ के महाराष्ट्र में खासतोर पर मैं देख रही हूँ के लोग अपनी स्पास्त का बिलकुल ख्याल नहीं रखते हैं और यह जो 26th of November है यह कैम्पेइन है जो वील्सी ने ने 19 साल पहले शुरू किया था जो पहले एक खाली वील्सी की प्रॉप्टी हुआ करती थी आज यह ग्लोबल कैम्पेइन बन चुका है जिसमें बहुत सारे लोग पार्टिसपेट करते हैं तो यह जो इस साल का कैम्पेइन है वो स्टैंड अप इंडिया है और इसमें हम खाली यही बात बोलेंगे कि प्लीज अगर आप अपने स्वास्ते के बारे में अप मैं जानती हूं आप कोई अक्टिविटी भी नहीं करना चाहते हैं तो कम से कम आप दो घंटे रोज खड़े रहे हैं इसमें आप सुफिशिएंड अमौंट अप कैलरी बॉर्न करेंगे जो जो पूले इसमेन चाहते हैं जो खूले रहे हैं नहीं आप कर दो कि अप्ली अपिर के अपने सफिवाश्टे इसमें नहीं विए सब्सक्राज अस्तर आप मैं जो फूल्गां गया कि अच्छेट 9000 अचों अच्छे अच्छू च्छेट कॉम धिनीड नापने सुना कि क्योंकि डाइट क्या होती है, डाइट तो हम ही कुछ एक वर्ड बना दिया है, जिसका कोई, it basically makes no sense to me, क्योंकि हम डाइट डाइट बोलते उतना ही दुबाया डबल खाना खाते हैं, मैं इतना ही कहूंगी कि आप जो भी खाना खाईए, वो उस बात का ख्याल रखिए कि उसमें कम घी, कम नमक, कम चीनी हो और वही खाना मेरे लिए स्वस्ते हैं, तो आप अगर आप अपने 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 अपनी रहना चाहते हैं, तो stand up India campaign को follow कीजिये और अपने घर में, जो भी आपका salt intake है या कोई भी आपका sugar intake है, जितना भी आप oil लेते हैं, उसको 50% reduce कर दीजिये, और खाना खाये, विच इस रिच इन फाइबर, लो इन फाइब, लो इन फाइब, जो प्रमोट दाट एंप्व आप अपने लोगे अपने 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 इस प्रमारेंब्र, यह जो हमने 26th of November, करें, जो हम लोगों को conscious कर सके और एक friendship day होता है, valentines day होता है, तो क्यों ना एक anti-obesity day हो, which promotes good health, और मैं समझती हूँ, यह बहुत अच्छा ख्याल था, जो हमने VLCC में शुरू किया, अज से 19 साल पहले, और यह globally अब लोग मनाते हैं, जैसे कि Valentine's Day है, Friendship Day है, Mother's Day है, आज anti-obesity day, लोग हर साल observe करते हैं, so that was the objective of reminding people that they have to be healthy, they have to look good and they have to be confident. मैम लाशली ये इनिशेटिव को कहां पे प्रमोट किया जाएगा, मदब पूरे इंडिया में कहां कहां पे और आप जाके प्रमोट किया जाएगा? with local communities, local administrations, medical fraternity, ये सब मिल के हमारे साथ इस campaign को drive करती है, और जैसे कि मैंने बोला, पहले ही ये खाली VLCC की property थी, हमने जरूर इसको शुरू किया था, but today it's observed by several people and huge corporates, so it's become a huge, huge awareness program, I would say, a huge awareness campaign. मुंबई शहर के अगर बात की जाए तो मुंबई शहर को किस तरह आपने target किया, ये campaign मुंबई शहर में कब से शुरू की जाएगे, क्या इसका हो रहेगा? ये campaign पूरे भारत में, पूरे country में, जह हम, 16 country में जह हम काम करते हैं, वहाँ पे हम observe करेंगे, पर खास तोर पे हमारा focus, मैं आज मंबई में आई हूँ, और इस दवा हमने सोचा कि ये campaign हम मंबई से शुरू करें, क्योंकि हम चाहते हैं कि यहाँ पे लोग, जो obesity, काफी obese है, और obesity related medical disorders भी यहाँ पे बढ़ती जा रही है, हम चाहते हैं, लोग तंदरुस रहे, और खास तोर पे महला यहाँ पे अस्वस्त जीवन बिता रही है, हम चाहते हैं कि उनको एक अच्छा जीवन दे, उनको remind करें कि वो एक अपने family में एक role model है, अगर महला स्वस्त है, तो प ब्रैंड आपने मुंबदेश के जो बड़े-बड़े मेट्रों जे से बैइन है, बहुने है, बैंडलोर पूने है, इंडवादे से बड़े-बड़े शहरों कि इसका ताफिक अपने ब्रैंड बना इमिज बना वाज़े हैं, इन शहरों को भी आप टार्गेट करने जा रह ऐसे ब्रैंड खुले और वो चाहते हैं कि वो भी अच्छे लगे, वो भी स्बस्र है, they also want to be transformed, they also want to look good. Thank you so much.